आगच्छन्तु विद्यार्थिनः, द्वादशम पाठम पश्यामः। जो बारहवां पाठ है गान्धिनः संस्मरणम्, यानी गांधी जी के जो स्मरण है, समान स्मरण है, उनके हम दो भागों का अध्ययन कर चुके हैं बच्चों। पहले भाग में हमने पाठ का परिचय जाना और स्वर्ण कुमार का जो जीवन चरित्र है उसका किस प्रभाव प्रकार से महात्मा गांधी के जीवन पर प्रभाव पड़ा उसको जाना। दूसरे भाग में सत्यवादी राजा हरिश्चंद्र का जो जीवन था उसका किस प्रकार से महात्मा गांधी के जीवन पर प्रभाव पड़ा उसको जाना। और जो तीसरा भाग है, तृतीय भाग है अस्ति अभ्यास प्रश्नाः, यानी अभ्यास प्रश्नों के रूप में, और वो अभ्यास प्रश्न होंगे बच्चों प्रथमतः द्वितीय प्रश्न पर्यंतम, यानी पहले प्रश्न से लेकर के दूसरे प्रश्न तक वो अभ्यास प्रश्न होंगे। आइए चलते हैं पुनः सर्वेषां स्वागतम। संस्कृतेन उत्तरम दीयताम, यानी संस्कृत में हमको क्या करना है, उत्तर देना है। तो आइए प्रस्तुत पाठ कस्मात् ग्रंथात् संकलित है, यानी जो प्रस्तुत पाठ है वो किस ग्रंथ से लिया गया है। गान्धिनः आत्मकथा मूलतः कस्यां भाषायां लिखिता, यानी गांधी जी की जो आत्मकथा है वो मूलतः किस भाषा में लिखी गई है। तीसरा प्रश्न है गान्धिनः आत्मकथायाः संस्कृत भाषायाम अनुवादकः क, यानी जो गांधी की आत्मकथा है उसके संस्कृत भाषा में अनुवादक कौन है बच्चों। अगला प्रश्न है महात्मा गांधी किम नाम नाटकम अपठत, यानी महात्मा गांधी ने किस नाम का नाटक पढ़ा बच्चों। गांधिनः ग्रामम के उपागच्छन, यानी गांधी के गांव में कौन आए, गांधी के गांव में कौन आए। गांधिनः मनसि कयो विलापः पुनः पुनः श्रूयते स्म, यानी गांधी के मन में किनका विलाप बार बार सुनाई देता है बच्चों। महात्मा गांधी हरिश्चंद्र नामक नाटकम द्रष्टुम कस्य अनुज्ञाम अद्य गच्छत, यानी महात्मा गांधी ने हरिश्चंद्र का जो नाटक था उसको देखने के लिए किसकी आज्ञा को प्राप्त किया बच्चों। अगला प्रश्न है कस्य कथायाम सत्यत्व प्रतीति ही आसीत, यानी किसकी कथा में सत्यत्व की प्रतीति थी बच्चों। कौ गांधी न हृदय नित्य सन्निहितो आस्ताम, यानी कौन कौन गांधी के हृदय में नित्य सन्निहित थे। अगला प्रश्न है कीदृशस्य स्वर्णस्य प्रतिकृतिः गांधिनः अवलोकिताः, यानी कैसी स्वर्ण कुमार की प्रतिकृति यानी चित्र गांधी ने अवलोकित किया। अगला प्रश्न है गांधिनः मनसा किम प्रयुक्तम आसीत, यानी गांधी ने मन से क्या प्रयुक्त किया। अगला प्रश्न है, कह प्रश्न है गांधिनः मनसि पुनः पुनः स्फुरते स्मः, यानी गांधी के मन में कौन सा प्रश्न था वो गांधी के मन में पुनः पुनः स्फुरति, यानी बार बार आ रहा था बच्चों। आइए इनके उत्तरों को देखते हैं। प्रस्तुत पाठ कस्मात् ग्रंथात् संकलित है, यानी प्रस्तुत पाठ किस ग्रंथ से लिया गया है बच्चों? तो इसका उत्तर है सत्यशोधन नामक ग्रंथात्, सत्यशोधनम नामक ग्रंथात् उद्धृत अस्ति। उसी प्रकार से गांधिनः आत्मकथा मूलतः कस्यां भाषायां लिखिता, यानी गांधी की जो आत्मकथा है वो मूलतः किस भाषा में लिखी गई है? और इसका सही उत्तर है बच्चों गुजराती में। किस भाषा में लिखी है? गुजराती में लिखी गई है। अगला प्रश्न है, गान्धिनः आत्मकथायाः संस्कृत भाषायाम अनुवादकः कः, यानी गान्धिनः यानी गांधी की आत्मकथा का संस्कृत भाषा में अनुवादक कौन था? पंडित होस्केरे नागप्प शास्त्री, पंडित होस्केरे नागप्प शास्त्री। महात्मा गांधी किम नाम नाटकम अपठत, यानी महात्मा गांधी ने किस नाम का नाटक पढ़ा? तो नाटक कौन सा था? स्वर्ण पितृभक्ति नामक नाटक को महात्मा गांधी ने पढ़ा बच्चों। अगला प्रश्न है, गांधी ग्रामम के उपागच्छन, यानी गांधी के गांव में कौन आए बच्चों? तो इसका उत्तर है गांधी ने ग्रामम पुतलिका प्रदर्शनोपजीविनः उपागच्छन, यानी पुतलिकाओं के प्रदर्शन से अपनी आजीविका कमाने वाले, कठपुतलियों के जो नृत्य थे उनको दिखाकर अपनी नाटक आजीविका कमाने वाले लोग आए। गांधी ने मनसी कयो विलापः पुनः पुनः श्रूयते स्म, यानी गांधी के मन में किनका विलाप बार बार सुनाई देता था? इसका सही उत्तर है गांधी ने मनसी स्वर्ण से माता पितरो, यानी स्वर्ण के स्वर्ण कुमार के माता पिता का विलाप बार बार सुनाई देता था। अगला प्रश्न है, महात्मा गांधी हरिश्चंद्र नाटकम द्रष्टुम कस्य अनुज्ञाम अद्य गच्छत, यानी महात्मा गांधी ने हरिश्चंद्र का जो नाटक है उसको देखने के लिए किसकी आज्ञा को प्राप्त किया बच्चों? तो महात्मा गांधी हरिश्चंद्र नाटक द्रष्टुम स्वपितु अनुज्ञाम अद्य गच्छत, यानी अपने पिता की आज्ञा को उसने पाया महात्मा गांधी ने। आइए, कस्य कथायाम सत्यत्व प्रतीति ही आसी, यानी किसकी कथा में सत्यत्व की प्रतीति थी? तो इसका सही उत्तर है हरिश्चंद्रस्य कथायाम। किसमें? हरिश्चंद्रस्य कथायाम। कौ गांधिनः हृदय नित्य सन्निहितो आस्ताम, यानी कौन कौन गांधी के हृदय में नित्य सन्निहित थे?
इसका सही उत्तर है स्वर्ण हरिश्चंद्र, यानी स्वर्ण कुमार और हरिश्चंद्र जो थे वो गांधी के हृदय में नित्य सन्निहित थे। उसी प्रकार से कीदृशस्य स्वर्ण से प्रतिकृति ही गांधिनः अवलोकिता, यानी कैसी स्वर्ण कुमार की प्रतिकृति गांधी के द्वारा अवलोकित की गई। तो बच्चों इसका सही उत्तर है स्कंदावलंबी विवथेन, यानी स्कंदावलंबी यानी कंधों पर लटकाए हुए कावड़े वाले स्वयं माता पितरों अपने माता पिता को ले जाते हुए ढोते हुए स्वर्ण से स्वर्ण कुमार की एक प्रतिकृति, एक चित्र गांधी ने देखा। बच्चों गांधिनः मनसा किम प्रयुक्तम आसीत, यानी गांधी ने मन से क्या प्रयुक्त किया प्यारे बच्चों? तो गांधिनः मनसा सत्य हरिश्चंद्र नाटकम प्रयुक्तम, यानी गांधी ने क्या प्रयुक्त किया मन से? सत्यवादी जो हरिश्चंद्र का जो नाटक था उसको प्रयुक्त किया प्यारे बच्चों। कह प्रश्न गांधिनः मनसि पुनः पुनः स्फुरति स्म, कौन सा प्रश्न था वो गांधी के मन में बार बार स्फुरित हो रहा था, अर्थात बार बार आ रहा था। तो उसका प्रश्न उत्तर होगा हरिश्चंद्रेण एव सर्वैरपि कस्मात् सत्यवद्भि न भवितव्यम, यानी हरिश्चंद्र के समान सभी को क्यों नहीं सत्यवादी होना चाहिए। ये प्रश्न गांधी के मन में बार बार स्फुरित हो रहा था बच्चों। आइए दूसरा प्रश्न है रिक्त स्थानानि पूर्यता, यानी रिक्त स्थानों की हमको क्या करनी है? पूर्ति करनी है बच्चों। ग्रामात् ग्रामम पुतलिका प्रदर्शनोपजीविना उपागच्छन, इसमें हमको भरना है बच्चों। दूसरा है स्वर्ण से पितृभक्ति, इसमें भरना है त्वया स्थापनीया। सह राग है में, फिर भरना है तन्मयम अकरोत। अगला प्रश्न है अनेक शह में नेत्राभ्याम निस्सृतानि, निस्सृतानि, इसमें हमको भरना है बच्चों। अगला प्रश्न है हरिश्चंद्र स्वर्णौ मम हृदय नित्य सन्निहितो। आइए देखते हैं, बढ़ते हैं बच्चों। पहला है ग्रामात् ग्रामम, अब इसमें क्या आएगा? पर्यटनतः। क्या आएगा प्यारे बच्चों? पर्यटनतः यानी घूमते हुए, घूमते हुए पुतलिका प्रदर्शनोपजीविनः उपागच्छन, यानी पुतलिकाओं के प्रदर्शन से, कठपुतलियों के प्रदर्शन से अपनी आजीविका चलाने वाले गांव में आए। स्वर्ण से पितृभक्ति, यानी जो स्वर्ण कुमार की पितृभक्ति है, त्वया स्थापनीय, इसमें क्या आएगा? आदर्श रूपेण, यानी आदर्श रूप में तुम्हें स्थापित करनी चाहिए। आइए सहराग मे हृदयम, मेरे हृदय को, इसमें आएगा हृदयम, वह उस राग ने मेरे हृदय को क्या कर दिया? तन्मय कर दिया। अगला प्रश्न है अनेक शह में नेत्राभ्याम, क्या अश्रुणी, यानी अनेक बार मेरे नेत्रों से आंसू निकले। उसी प्रकार से हरिश्चंद्र स्वर्णौ मम हृदय नित्य सन्निहितो, तो उभावपि क्या आएगा बच्चों इसमें? वे दोनों हरिश्चंद्र और स्वर्ण दोनों में मेरे हृदय में नित्य सन्निहित है। इस प्रकार से बच्चों हमने इस भाग में रिक्त स्थानों की पूर्ति की, जो पांच प्रश्न थे। इसके अलावा हमने जो ये कैसे लेकर ठ तक इन छोटे उत्तरों वाले प्रश्नों के बारे में जाना। ये भाग आपके अच्छे समझ में आया होगा। इसके जो आगे के प्रश्न हैं, तीसरे से लेकर जो अंतिम प्रश्न तक वो प्रश्न होंगे, वो हम चौथे भाग में यानी चतुर्थ भाग में लेकर पुनः मिलते हैं। नमो नमः, धन्यवादः।